ये है माँ शारदा ट्रस्ट धाम जो कि अच्छा यहाँ से थाली लेना है, थाली लेकर के फिर इस तरफ जा करके। और नंगे पैर आने के बाद पैरों में छाले पड़ रहे हैं क्योंकि रोड बिल्कुल गर्म हो चुका है। हाँ आप तो न्यूट्रलाइज हो गया लगता है। आ, आप तो ऐसा नहीं पड़ रहा है। आ, आ, हा, ओ,
फील ही नहीं कर रहे, एकदम रिलैक्स होके चल रहा है।
अरे मेरा पैर का चमड़ी बहुत पतला है भाई,
क्यों, मेरा मोटा है क्या? ऐसा नहीं है तुमने पापा।
जूता पहने रहते ना हम लोग, एकदम नाजुक हो गया पैर, देख रही हो।
तो
जब तक छाँव में थे दोस्तों तब तक तो बहुत आराम था, मगर देखिए नंगे पैर अपन घूम रहे हैं और पैरों में एकदम छाले पड़ गए हैं, बिल्कुल उछलते कूदते कूदते हम लोग यहाँ पहुँचे हैं।
मेरे हमको बहुत मजा आ रहा है।
और फिलहाल हम लोग जा रहे हैं bhandara करने के लिए। यहाँ पर पंद्रह रुपए में बहुत ही उचित क्वालिटी का आपको।
अपन को रोटियां बनाते बनाते हाथ से पैर तक जल गए, इसीलिए फील नहीं हो रही है।
अच्छा माँ शारदा ट्रस्ट है क्या हुआ? तो चलिए चलते हैं ट्रस्ट में और भंडारे का आनंद लेते हैं। ये है माँ शारदा ट्रस्ट धाम जो कि ग्यारह बजे से दो बजे तक रहता है और प्रसाद का टोकन का रेट है पंद्रह रुपये। तो अगर आप मैहर आते हैं माँ शारदा के दर्शन के लिए तो यहाँ पर आइए, बहुत ही अच्छे क्वालिटी का प्रसाद ग्रहण करवाया जाता है।
दो पापा जी, दो।
हाँ, क्या दौरे बेटा, मेरा हालत ख़राब है। आह, पूरा पैर जल रहा है भयंकर तरीके से। ओह my God, यहाँ ठंडक है ना। तो ये है माँ शारदा ट्रस्ट का भंडारे का काउंटर, जहाँ पे पंद्रह रुपए का टिकट ये मिल गया। और अच्छी बात है कि यहाँ पे ये बोरे लगाए हुए हैं गीले करके ताकि पैर ना जले। चलिए फिर चलते हैं, भंडारे का आनंद लेते हैं।
यहाँ पे थाली खुद से धुलना होता है शायद ना।
हाँ, खुद से धोना होता है। बड़े दिनों के बाद ऐसी कुर्सी देखने को मिली है। ये देखिए कैसा लग रहा है बेटा सौम्या चेयर पे बैठ के। सौम्या से हेलो हेलो हेलो। ये है फिर ऊपर जाने का मार्ग। अच्छा नाल है, यहाँ पे टिकट दिखा करके भीतर की तरफ जाना है। तो आइए चलते हैं। अच्छा, यहाँ से थाली लेना है, थाली लेकर के फिर इस तरफ जा करके पंगत में।
ये ये रहा।
अच्छा चलो आप ही ले लीजिए। फिलहाल हम लोग आ गए हैं पंगत में, उस ट्रस्ट में आ गए हैं। पंद्रह रुपये का टिकट कटाने के बाद यहाँ पर आपको भरपेट भोजन मिलेगा। काफ़ी साफ़ सफाई है और प्रसाद में यहाँ पर देखिए क्या है, पूरी और सब्जी है। तो आइए प्रसाद ग्रहण करते हैं।
उसको छूटा नहीं है, बाबू छूटा नहीं है।
हम्म कैसा है? हम्म वाकई में यहाँ का भोजन बहुत ही शानदार था, प्रसाद बहुत ही अच्छा था। भोजन करने के बाद शरीर में एक अजीब सी ऊर्जा आ गई है। सादा भोजन था मगर बहुत स्फूर्तिदायक था। अगर आप यहाँ पर आते हैं तो पंद्रह रुपये में यहाँ का प्रसाद ज़रूर ग्रहण करें, मन प्रसन्नचित हो जाएगा। तो आइए चलते हैं बाहर, अब देखते हैं मार्केट साइड में क्या है मैहर माता मंदिर। के लिए हम लोग बाहर आ गए हैं और फिर से पैर बहुत जल रहे हैं। ओ my God, बहुत गर्म। ओह नहीं, उसका पता नहीं चल पाएगा, पुलिस स्टेशन में जाके करवाइएगा। तो दोस्तों प्रसाद ग्रहण करने के बाद हम लोग आ गए हैं मैहर माता दर्शन करने के बाद। एक छोटा सा मार्केट है मंदिर के इर्द गिर्द, जहाँ पर बहुत सारे छोटी छोटी तरह तरह की सामग्रियाँ मिल रही हैं। ये देखिए। तो फिलहाल दोस्तों हम लोग लौट रहे हैं मैहर माता के दर्शन करके और बॉडी हमारी पूरी तरह से डिहाइड्रेट हो गई है। क्यों विपिन भाई?
हाँ, पर मौसम काफ़ी अच्छा है तो इसलिए फिर।
और और फेस भी एकदम कलूठा छा गया है।
मगर अभी बारिश हो रही थी, मगर अब देखिए फिर से धूप निकल गया, यानी धूप छाँव धूप छाँव लगा हुआ है।
और फेस भी देखिए कितना ग्लो कर रहा है।
हाँ, हम लोग मतलब जैसा एक्सपेक्ट किए थे वैसा नहीं था, क्योंकि हम लोग जब लौटते समय सीढ़ियों का इस्तेमाल किए हैं, हालांकि जाते समय हमने एरियल वे का इस्तेमाल किया था।
और इतनी थकावट हो गई कि अभी रह रह के प्यास लग रहा है, कितना भी पानी पी ले प्यास बुझ ही नहीं रही है। तो दोस्तों कैसा लगा आपको ये ब्लॉग? ये था मैहर माँ के शारदा माता का दर्शन का ब्लॉग था। हालांकि हम पहले भी वहाँ जा चुके हैं, पहले भी हमने ब्लॉग बना रखा है, मगर आज का ये ब्लॉग विशेष था, स्पेशली ये बेस्ड था मुंडन पर।
नहीं नहीं,
बच्चों का मुंडन वहाँ करवाया गया। बहुत दिनों से अपन सोच रहे थे, मगर किसी न किसी कारण बस प्लान कैंसिल हो जा रहा था। मगर फाइनली आज हम लोगों ने मुंडन करवा ही लिया और बिल्कुल डिटेल्ड ब्लॉग बनाया है, ताकि अगर आप आते हैं मैहर में मुंडन करने के लिहाज से तो आपको किसी भी प्रकार की समस्या ना हो। तो चलिए मिलते हैं ऐसे ही किसी दूसरे ब्लॉग में, तब तक अपना ख्याल रखें। नमस्कार।
तो पत्ता ऐसे निकल ही नहीं रहा है। तो बहुत मजा आया दोस्तों, क्योंकि नंगे पैर चलने में आज बहुत मजा आया, बहुत मजा आया, मेरे को तो बहुत मजा आया।